नमस्कार, सर्प्रियर वाल सभी का स्वाकत है, मैं हूँ ये सस्पांडे, आप देख रहे हैं सर्प्रियर समझार, आए ले चलते हैं आपको समझार की हो इतर पदेश जनपत जोनपूर के मचलि सार लोग सभा छेत्ष से भाटपा प्रत्यासी बीपी सरोज ने अपना नामांकन किया नामांकन के बाद बीपी सरोज के पैत्रिक आवास मातर डिह में समर्ठकों में खुसरी की लहर देखने को मिली नामंकन के बाद सबकी नहर से बाचीत के दोरान बीपी सरोज ने कहा कि मचली सार की जनता एक बार अपना आश्री बात दे कर लोग सभा में भेजने का कारी करे मचली सार छेत का चमुखी विकास कराऊंगा उन्होंने कहा कि मेरी लडाई सिरफ गड़ बंधन से है क्या कहा सबकी नहर से बाचीत के दोरान बीपी सरोज ने आप खुछ सूल लेजिए सबकी नहर डिश्टल टीम के साथ सर्वेस्तिवारी की खास रिपोर्ट समय मैं बीपी सरोज जी के पास खड़ा हूँ जो मचली सार संस्थी छेतर से आपने नामंकन किया है कारकरताओं में बहुत बड़ा उस्साह देखनों के मिला है आईए बात करते हैं पीपी सरोजी से ये बहुत जीसा टकर है आपकी देखिए ये तो हमारे भारती जनता पार्टी के कारकरता है इतने उस्साहित है वो टकर तो ही है क्योंकि गड़वंधन है सामने तो लेकिन इनका उस्साह उमंग इतना जादा बढ़ा हुआ है कि वो गड़वंधन कोई काम नहीं करेगा किस से है लड़ाई आपकी गड़वंधन से है और किस से है हमारी लड़ाई और किस से हो ही सकती है लड़ाई हमारा जो प्रतिदोंदी मैं अपने सामने मान रहा हूं कांग्रेश को नहीं मान रहा हूं अधर पार्टी को नहीं मान रहा हूं मैं मेरा जो गड़वंधन का प्रत्यासी है अपोजिट का मैं उसको अपना प्रतिदोंदी मान रहा हूं लेकिन हमारे लोगों में भ आप सब लोग मुझको आसिरवाद दे करके पार्लियामेंट में पहुचाईए और मचली शहर लोग सभा के विकास के लिए मैं कोई कोरकशर नहीं रखूंगा जो भी मुल्भुस जाएं हैं उनको जो है चुनाव जीतने के बाद अपने मचली शहर लोग सभा को प्रदान करन क्या उम्मीद है जीतने के बाद बीपी शरोज इंकलोगते यहां के मंत्री होंगे यह हमारे स्वीट से निर्ट उत्ते हैं करेंगे बहुत बड़ा ख्वाद हमको लेंगे